ಧೈರ್ಯ ಕಿಚ್ಚಿನಿಂದ.
गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे इस चैनल पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं Rishab Shetty star film Kantara के box office collection day thirteen के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म kantara के box office collection day thirteen की, तो फिल्म kantara ने अपने डे थर्टीन के अंदर कर्नाटका बॉक्स ऑफिस पर बहुत ही बेहतरीन कमाई की है। बात करें फिल्म kantara के box office collection day thirteen की, तो फिल्म kantara ने अपने डे थर्टीन के अंदर वर्ल्ड वाइड फोर करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया है, जहां फिल्म का कर्नाटका से टू पॉइंट नाइन करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा। इसी के साथ फिल्म kantara का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन चौरासी करोड़ का हो चुका है, जहां फिल्म ने कर्नाटका से टोटल तिहत्तर पॉइंट सात करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया है। वहीं दोस्तों फिल्म kantara ने प्रीवियस डे ट्वेल्व तक रेस्ट ऑफ इंडिया से टू पॉइंट पाँच पाँच करोड़, तो वहीं फिल्म का ओवरसीज से छह पॉइंट छह पाँच करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा है। तो आप सभी को बता दूं कि फिल्म kantara को फोर्टीन ऑफ अक्टूबर ट्वेंटी ट्वेंटी two को हिंदी में रिलीज कर दिया जाएगा। फिल्म के बजट की बात करें, फिल्म kantara को मात्र सोलह करोड़ के बजट में तैयार किया गया था और फिल्म अपने बजट के मुकाबले दिगनी तिगुनी कमाई कर बॉक्स ऑफिस पर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर हिट हुई है। फिल्म kantara आपने देखी या ना देखी, आपकी इस फिल्म को लेकर क्या राय है, कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। चलिए दोस्तों बात करते हैं Vikram Aishwarya Rai Bachchan, Karthi, Trisha and Jayam Ravi star film Ponniyin Selvan one के box office collection day thirteen के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म ponniyin selvan one के box office collection day thirteen की, तो फिल्म ponniyin selvan one ने अपने डे थर्टीन के अंदर वर्ल्ड वाइड सेवन से लेकर के एट करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया है, जहां फिल्म का तमिलनाडु से थ्री से लेकर के फोर करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा है। दोस्तों इसी के साथ फिल्म ponniyin selvan one का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस का कलेक्शन वर्ल्ड वाइड में चार सौ चौबीस से लेकर के चार सौ पच्चीस करोड़ का हो चुका है, जहां फिल्म का दो सौ ग्यारह करोड़ डिस्ट्रीब्यूटर शेयर है। वहीं फिल्म का टोटल तमिलनाडु से एक सौ उन्यासी पॉइंट दो करोड़, ऑल इंडिया से दो सौ चौहत्तर पॉइंट तीन पाँच करोड़, ओवरसीज से एक सौ बयालीस पॉइंट छह पाँच करोड़, तो वहीं फिल्म का रेस्ट ऑफ इंडिया से अट्ठाईस पॉइंट तीन करोड़, तो वहीं फिल्म ने तेलुगु से सोलह पॉइंट पाँच करोड़, केरला से इक्कीस पॉइंट नौ करोड़, तो वहीं फिल्म ने लास्ट कर्नाटका से पच्चीस पॉइंट एक करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया है। तो फिल्म ponniyin selvan one की बात करें तो फिल्म ponniyin selvan one कमाई करने के मामले में बॉक्स ऑफिस पर झंडे गाड़ रही है। मल्टी स्टारर से बनी ये फिल्म को मणिरत्नम द्वारा डायरेक्ट किया गया है। फिल्म ponniyin selvan one के दोनों पार्ट्स को मिलाकर पाँच सौ करोड़ के बजट में तैयार किया गया है। फिल्म ponniyin selvan one आपने देखी या ना देखी, आपकी इस फिल्म को लेकर क्या राय है, कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। चलिए दोस्तों बात करते हैं फिल्म गॉडफादर के box office collection day eight के बारे में। दोस्तों बात करें Salman Khan, Chiranjeevi star film Godfather के box office collection day eight की, तो फिल्म गॉडफादर का Andhra plus Telangana box office पर कमाई का सिलसिला बरकरार है। फिल्म गॉडफादर के डे एट कलेक्शन की बात करें तो फिल्म गॉडफादर ने अपने डे एट के अंदर टू पॉइंट फाइव से लेकर के थ्री करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया। इसी के साथ फिल्म गॉडफादर का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन एक सौ पाँच पॉइंट नौ एक से लेकर के एक सौ छह पॉइंट चार एक करोड़ का हो चुका है, जहां फिल्म का सत्तावन पॉइंट पाँच आठ करोड़ डिस्ट्रीब्यूटर शेयर है। वहीं फिल्म का आंध्र प्रदेश प्लस तेलंगाना से सत्तासी पॉइंट पाँच छह करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा है। तो दोस्तों फिल्म गॉडफादर की बात करें तो गॉडफादर सलमान खान का तेलुगु डेब्यू चिरंजीवी के लिए बेहतरीन और कामयाब साबित हो रही है। फैंस दोनों को एक साथ स्क्रीन पर देखने के लिए एक्साइटेड है और फिल्म बॉक्स ऑफिस पर बेहतरीन कमाई भी कर रही है। फिल्म गॉडफादर को एक सौ पैंतीस करोड़ के बजट में तैयार किया गया था। फिल्म गॉडफादर के ऊपर आपकी क्या राय है, कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। चलिए दोस्तों बात करते हैं फिल्म vikram vedha के box office collection day thirteen के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म vikram vedha के box office collection day thirteen की तो फिल्म vikram vedha का डे थर्टीन के अंदर एक पॉइंट दो पाँच करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा। इसी के साथ फिल्म vikram vedha का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस का कलेक्शन चौहत्तर पॉइंट तीन आठ करोड़ का हो चुका है। वहीं दोस्तों फिल्म vikram vedha का अभी तक टोटल वर्ल्ड से वर्ल्ड वाइड कलेक्शन की बात करें तो फिल्म vikram vedha का अभी तक टोटल वर्ल्ड में वर्ल्ड वाइड कलेक्शन एक सौ पच्चीस करोड़ का हो चुका है। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि फिल्म vikram vedha को एक सौ पचहत्तर करोड़ के बजट में तैयार किया गया था। फिल्म vikram vedha के ऊपर आपकी क्या राय है, आपने फिल्म vikram vedha देखी या ना देखी, कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं फिल्म naane varuvean के box office collection day fourteen के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म naane varuvean के box office collection day fourteen की तो फिल्म naane varuvean ने अपने बॉक्स ऑफिस पर दूसरे हफ्ते को कंप्लीट कर ली है। बात करें धनुष स्टार फिल्म naane varuvean के box office collection day fourteen की तो फिल्म naane varuvean ने अपने डे फोर्टीन के अंदर जीरो पॉइंट आठ करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया, जहां फिल्म को तमिलनाडु से जीरो पॉइंट छह करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा। इसी के साथ फिल्म naane varuvean का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस पर कलेक्शन चौवालीस पॉइंट एक करोड़ का हो चुका है, जहां फिल्म को तमिलनाडु से पैंतीस पॉइंट सात दो करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा है। दोस्तों आप सभी को बता दूं कि फिल्म naane varuvean को पैंतालीस करोड़ के बजट में तैयार किया गया था। फिल्म को हिट होने के लिए वर्ल्ड वाइड सेवेंटी करोड़ के आंकड़े को छूना होगा। फिल्म naane varuvean के ऊपर आपकी क्या राय है, कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। चलिए दोस्तों बात करते हैं फिल्म brahmastra के box office collection day thirty four के बारे में। दोस्तों बात करें फिल्म brahmastra के box office collection day thirty four की तो फिल्म brahmastra पार्ट वन शिवा का डे थर्टी फोर के अंदर जीरो पॉइंट दो जीरो करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा, जहां फिल्म ने हिंदी से जीरो पॉइंट वन फाइव करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन किया। इसी के साथ फिल्म brahmastra पार्ट वन शिवा का अभी तक टोटल बॉक्स ऑफिस का कलेक्शन चार सौ तेईस पॉइंट छह जीरो करोड़ का हो चुका है, जहां फिल्म का हिंदी से दो सौ बत्तीस पॉइंट सात पाँच करोड़ तो वहीं फिल्म का इंडिया और लैंग्वेज से दो सौ उनसठ करोड़ का ग्रॉस कलेक्शन रहा है। वहीं दोस्तों आप सभी को बता दूं कि film Brahmastra part two Shiva को ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव में रिलीज किया जाएगा। फिल्म brahmastra पार्ट वन शिवा के ऊपर आपकी क्या राय है, कमेंट में अपनी राय जरूर बताएं। तो दोस्तों ये था लेखा जोखा हाल फिल्म के बॉक्स ऑफिस कलेक्शंस का। पोस्ट पसंद आए तो लाइक करिएगा, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब जरूर करिएगा। बॉलीवुड के गलियारों से लेटेस्ट खबर के लिए जुड़े रहिए हमारे इस entertainmentnews के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।